नमस्कार दोस्तों, REET एंड शिक्षक ग्रेड 2nd भर्ती के लिए हम देख रहे थे शिक्षा मनोविज्ञान। आज हमारी रहेगी क्लास नंबर 21 दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान की, जिसके अंदर आज हम शुरू करने जा रहे हैं व्यक्तित्व, Personality. दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व की ये क्लास नंबर 1 रहेगी, जिसके अंदर हम व्यक्तित्व का अर्थ, परिभाषा, प्रकार व सिद्धांत जो दिया गया है उसके बारे में आज की इस क्लास के अंदर अध्ययन करने वाले हैं दोस्तों। तो अंत तक मेरे साथ बने रहिए। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो भी नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों बात कर रहे हैं हम आज की इस क्लास के अंदर व्यक्तित्व के बारे में। चलते हैं दोस्तों, छोटी से छोटी जानकारी आज की इस क्लास के अंदर आपको मिलने वाली है। तो देखिए मित्रों, व्यक्तित्व है क्या, सबसे पहले इसके बारे में चर्चा करते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। व्यक्तित्व मित्रों देखिए, जो हमारा साधारण अर्थ है या साधारण भाषा में हमें समझना है वो हम आगे देखेंगे। पहले एक बार इसका अर्थ देखते हैं। तो Personality लैटिन भाषा के परसोना शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है नकाब, मुकोटा, बहुरूपिया, नकली चेहरा। कैसे मित्रों, आप है क्या ये नहीं, आप बनकर क्या आए, आप जो नकली चेहरा बनाकर लाते हैं वो ही आपका व्यक्तित्व होता है। मित्रों व्यक्तित्व आप अच्छी ड्रेस बनकर पहनकर या आप समाज सेवा करके या फिर आप कुछ अच्छा जो प्राप्त करके, ये सभी कुछ जो दिखावा आप सामने पेश करते हैं उसी को कहा जाता है व्यक्तित्व। नकाब हो, मुकुटा हो, बहुरूपिया। बहुरूपिया जो गांव के अंदर घूमता है, कभी रावण का, कभी हनुमान का, हनुमान जी का, कभी राम जी का रूप लेता है, तो क्या ओरिजिनल में वो रावण होता है? नहीं होता, लेकिन वो रूप लेता है, वो ही होता है व्यक्तित्व। जो दिखाया जाता है उसको ही कहते हैं व्यक्तित्व। अब देखिए, प्राचीन समय में बाह्य रूपरेखा के आधार पर व्यक्तित्व जो परिभाषित है वो किया जाता था। बाह्य रूपरेखा जो शरीर है उसके ऊपर क्या-क्या है, इसके आधार पर व्यक्तित्व को परिभाषित किया जाता था। लेकिन आजकल जो परिभाषा है वो बदल चुकी है। वर्तमान समय के अंदर बाह्य व आंतरिक, बाह्य क्या है, आंतरिक रूप से उसके मन में क्या है, इन दोनों के आधार पर व्यक्तित्व को बताया जाता है। तो बाह्य और आंतरिक गुणों का समावेश व्यक्तित्व कहा जाता है दोस्तों। मुकुटों के अनुरूप व्यवहार प्रदर्शित करना ही व्यक्तित्व होता है। जो मुकुटा है हमारा, उसके अनुसार जो हम अपना व्यवहार करते हैं उसी को क्या कहा जाता है, व्यक्तित्व कहा जाता है। व्यक्तित्व शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग एडलर ने किया, इसलिए इसे, इसलिए इसे व्यक्तिक मनोविज्ञान का जनक कहते हैं। तो मित्रों क्वेश्चन अच्छा है बना हुआ एग्जाम के अंदर कि जो व्यक्ति जो हमारी मनोविज्ञान है इसका जनक कौन है? एडलर है मित्रों। कौन है? एडलर। अब यहां से पहला क्वेश्चन बनेगा कि जो Personality शब्द है यह लैटिन भाषा के किस शब्द से बना है? परसोना से दोस्तों। किससे? परसोना के, परसोना से। परसोना का अर्थ क्या होता है? नकाब, मुखौटा, बहुरूपिया, नकली चेहरा, इनमें से कोई सा भी ऑप्शन के अंदर आपको मिल सकता है। यह है व्यक्तित्व का सामान्य अर्थ। अब देखते हैं व्यक्तित्व से संबंधित जो सामान्य दृष्टिकोण है, संबंधित दृष्टिकोण है, उनके बारे में। पांच दृष्टिकोण रहेंगे। एक सामान्य दृष्टिकोण रहेगा, दार्शनिक दृष्टिकोण रहेगा, समाज शास्त्रीय दृष्टिकोण रहेगा, मनोविश्लेषणात्मक दृष्टिकोण रहेगा और मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण रहेगा दोस्तों। तो ये पांच जो व्यक्तित्व से संबंधित दृष्टिकोण है ये क्या कहते हैं, देखिए मित्रों। सामान्य दृष्टिकोण, जो व्यक्ति रूप, रंग, भाषा तथा वेशभूषा की दृष्टि से जितना अधिक प्रभावित करता है वह उतना ही अच्छा व्यक्तित्व माना जाता है। सामान्य दृष्टि से देखें तो कोई व्यक्ति अपने रंग से, अपनी भाषा से, अपने रूप से, अपनी वेशभूषा से अगर प्रभावित करता है तो वो क्या आएगा आपका, उतना ही अच्छा व्यक्तित्व होगा दोस्तों। दूसरा होता है दार्शनिक दृष्टिकोण, जो व्यक्ति संपूर्णता का आदर्श है उतना ही अच्छा व्यक्तित्व होगा। संपूर्णता, जो कुछ है वो उसका कर्म है, उसके आधार पर जो व्यक्तित्व होगा वो होगा दार्शनिक दृष्टिकोण। नेक्स्ट है हमारा समाज शास्त्रीय दृष्टिकोण दोस्तों। जो समाज शास्त्रीय दृष्टिकोण है, व्यक्तित्व उन गुणों का संगठन है जो समाज में उसका स्थान निर्धारित करते हैं। समाज के अंदर, समाज के अंदर किन गुणों के द्वारा एक व्यक्ति का है जो व्यक्तित्व पहचाना जाता है। अगर अच्छे गुण है तो अच्छा व्यक्तित्व है, बुरे गुण है तो बुरा व्यक्तित्व है दोस्तों। मनोविश्लेषणात्मक दृष्टिकोण क्या कहता है? जो व्यक्ति इड, ईगो और सुपर ईगो का समन्वय है उसका उतना ही अच्छा व्यक्तित्व होगा। और जो मनोविश्लेषणात्मक दृष्टिकोण है ये सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। मनोविश्लेषणात्मक जो सिद्धांत है उसके बारे में संपूर्ण चर्चा इस क्लास के अंदर हम करने वाले हैं। पूरा का पूरा जो व्यक्तित्व के अंदर मनोविश्लेषण का सिद्धांत है वो पढ़ेंगे दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण। व्यक्तित्व वंशानुक्रम और वातावरण का क्या है गुणनफल। जो मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण है ये कहता है कि व्यक्तित्व है ये आपके क्या है, जो वंशानुक्रम और जो वातावरण है इसका क्या है गुणनफल है। वुडवर्थ ने एक सूत्र भी दिया था, एच इंटू ई बराबर पी, यानी Personality है ये वंशानुक्रम और वातावरण का क्या है गुणनफल है दोस्तों। ये थे व्यक्तित्व से संबंधित दृष्टिकोण दोस्तों। आगे चलते हैं और आगे हम देखते हैं मित्रों व्यक्तित्व की जो मनोवैज्ञानिकों ने परिभाषाएं दी है वो एक एक महत्वपूर्ण परिभाषा दोस्तों। सबसे पहली परिभाषा है हमारी आलपोर्ट के अनुसार जो उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर दी गई। आलपोर्ट ने उन्नीस सौ सैंतीस में क्या कहा व्यक्तित्व के बारे में?
व्यक्तित्व व्यक्ति के भीतर उन मनोशारीरिक तंत्रों का गतिशील या गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण में उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करते हैं। तो आलपोर्ट ने कहा था कि व्यक्तित्व व्यक्ति के भीतर उन मनोशारीरिक तंत्रों का गतिशील या गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण में उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। यह सीधी परिभाषा पूछी गई है एग्जाम के अंदर, अभी बता रहा हूं। नेक्स्ट है हमारी आइजेनिक के अनुसार उन्नीस सौ बावन में व्यक्तित्व की परिभाषा दी थी आइजेनिक ने। देखिए, व्यक्तित्व व्यक्ति के चरित्र, ज्ञान शक्ति तथा शरीर गठन का स्थायी एवं टिकाऊ संगठन है। किसका? चरित्र का, ज्ञान शक्ति का और शरीर गठन का स्थायी और टिकाऊ संगठन होता है जो वातावरण में उसके अपूर्व समायोजन का निर्धारण करता है। किसमें? वातावरण में उसके अपूर्व समायोजन का क्या करता है? निर्धारण करता है। नेक्स्ट परिभाषा है वाल्टर मिस्केल की, जो 1981 के अंदर आई थी। क्या कहा वाल्टर मिस्केल ने? प्राय व्यक्तित्व से तात्पर्य व्यवहार के उस विशिष्ट पैटर्न से होता है जो प्रत्येक व्यक्ति की जिंदगी की परिस्थितियों के साथ होने वाले समायोजन का निर्धारण करता है। यहां पर वेलेंटाइन की भी है, ये साथ में ही दी गई है, ये आगे देखेंगे। पहले एक बार मिस्केल की देखते हैं, वाल्टर मिस्केल ने क्या कहा था, वापस देख ले, इंपॉर्टेंट है ये सभी परिभाषाएं। क्या कहा कि व्यक्तित्व से तात्पर्य क्या है कि व्यवहार के उस विशेष पैटर्न से होता है जो प्रत्येक व्यक्ति की जिंदगी की परिस्थितियों के साथ होने वाले समायोजन निर्धारण करता है। जो व्यक्ति जिंदगी की जो परिस्थितियां उनके साथ कैसे समायोजन करता है वो ही उसका क्या होता है, व्यक्तित्व होता है। अब देखिए वेलेंटाइन ने क्या कहा, व्यक्तित्व जन्मजात एवं अर्जित प्रवृत्तियों का योग है। जन्मजात, जो जन्मजात प्रवृत्तियां हैं और जो अर्जित प्रवृत्तियां हैं, इनका योग ही क्या होता है, व्यक्तित्व होता है। कोर्ट लेविन ने कहा था व्यक्तित्व व्यवस्थाओं का गत्यात्मक योग है। जो व्यक्ति व्यवस्थाएं करता है उनका गत्यात्मक चलने वाला, गति करने वाला योग है क्या, व्यक्तित्व दोस्तों। नेक्स्ट है हमारी वुडवर्थ की परिभाषा। वुडवर्थ ने क्या कहा था, व्यक्तित्व व्यक्ति की संपूर्ण गुणात्मक क्रिया है। वंशानुक्रम और वातावरण की गुणात्मक क्रिया ही क्या है, व्यक्तित्व है। यह कहा था वुडवर्थ ने दोस्तों। बोरिंग ने कहा था वातावरण के साथ सामान्य एवं स्थायी समायोजन ही क्या होता है, व्यक्तित्व होता है। वातावरण के साथ सामान्य एवं स्थायी समायोजन ही क्या है, व्यक्तित्व है। तो दोस्तों एक बार फिर ये सभी परिभाषाओं का अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ये सभी परिभाषाएं आपकी स्क्रीन पे है, इनका स्क्रीनशॉट ले लें। जैसे ही हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होगा तो इसके बाद जब क्वेश्चन आंसर लेकर आएंगे तो इनमें से आपको जो परिभाषाएं सभी के एक एक क्वेश्चन वहां पर मिल जाएंगे दोस्तों। आगे चलते हैं। अब हमने व्यक्तित्व के बारे में देखा, उसका अर्थ देखा, उसके बाद जो व्यक्तित्व का दृष्टिकोण है वो देख लिया, अब परिभाषाएं मनोवैज्ञानिकों की देख ली। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज की, तो वो आता है व्यक्तित्व का वर्गीकरण। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, सात से आठ प्रकार का जो वर्गीकरण है अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों के अनुसार उसके बारे में, और भारतीय दर्शन शास्त्र के अनुसार जो वर्गीकरण है उन सब के बारे में यहां पर देखने वाले हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम व्यक्तित्व के वर्गीकरण की बात करें तो पहला वर्गीकरण हमारे आता है, वो आता है हिपोक्रेटस का। देखिए मित्रों, हिपोक्रेटस ने क्या कहा, पहला वैज्ञानिक प्रकार यानी पहला वैज्ञानिक व्यक्तित्व का जो प्रकार है या वर्गीकरण है वो सिद्धांत हिपोक्रेटस ने 400 बीसी में प्रतिपादित किया था। 400 बीसी में, बहुत पहले ही व्यक्तित्व के बारे में हिपोक्रेटस ने बता दिया था दोस्तों। इनकी पुस्तक है नेचर ऑफ मैन में इन्होंने शरीर के द्रव्यों के आधार पर व्यक्तित्व को चार भागों में बांटा है। तो अब हिपोक्रेटस ने चार भागों में बांटा और चारों ही इंपॉर्टेंट रहते हैं, यहां से एग्जाम में आपको क्वेश्चन मिलता है दोस्तों। तो देखिए ये चार प्रकार है कौन कौन से। देखिए पहला है पीला पीत, दूसरा है काला पीत, तीसरा है रक्ताधिक यानी रक्त अधिक, और चौथा है कप या श्लेष्मा। चारों के चारों। अब देखिए इनमें कौन कौन से व्यक्ति है जो इसके अंतर्गत आते हैं। अगर हम पीला पीत की बात करें, पहला वर्गीकरण है जो हिपोक्रेटस का, उसमें पहला आता है पीला पीत। इस वर्ग समूह के जो व्यक्ति है वो व्यक्ति चिड़चिड़ा, बेचैन, तुनुज, मिजाजी, क्रोधी और धैर्यहीन होता है। तो जो व्यक्ति चिड़चिड़ा हो, बेचैनी हो, क्रोधी हो, धैर्यहीन हो, वो किसमें आएगा? पीला पीत व्यक्तित्व के अंदर आएगा। नेक्स्ट है काला पीत व्यक्तित्व। इस वर्ग समूह में व्यक्ति विषादी, निराशावादी, सुस्त व दुखी प्रवृत्ति के होते हैं। तो जो व्यक्ति विषादी हो, निराशावादी हो, सुस्त हो या दुखी हो, वो हिपोक्रेटस के अनुसार कैसे होते हैं? काला पीत व्यक्तित्व वाले होते हैं। नेक्स्ट है रक्ताधिक यानी रक्त अधिक। इस वर्ग समूह के व्यक्ति प्रसन्न होते हैं, खुशमिजाज वाले होते हैं, उत्साही होते हैं, आशावादी होते हैं, कंठ तथा सक्रिय प्रवृत्ति के होते हैं। कंठ यानी अधिक बोलने वाले, ये होते हैं रक्त अधिक व्यक्तित्व वाले हिपोक्रेटस के अनुसार। चौथा प्रकार बताया था कप या श्लेष्मा, स्क्रीनशॉट ले ले साथ में, कप या श्लेष्मा। इस वर्ग समूह में व्यक्ति शांत स्वभाव, आलसी, भावशून्यता, निष्क्रियता, विरक्त प्रवृत्ति के होते हैं। तो कप या श्लेष्म व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं वो शांत स्वभाव के होते हैं, आलसी प्रवृत्ति के होते हैं, भाव शून्यता यानी उनमें किसी भी प्रकार का कोई भाव नहीं पाया जाता है, निष्क्रियता रहती है हर प्रकार से उनमें, किसी भी कार्य के बारे में देखिए, किसी भी प्रकार से देखिए, सामाजिक प्रकार से, किसी भी प्रकार से देखोगे तो उसमें कोई भी क्रिया नहीं, निष्क्रियता मिलेगी आपको, और विरक्त प्रवृत्ति के कप श्लेष्मा वाले होते हैं। तो हिपोक्रेटस ने जो चार प्रकार बताए व्यक्तित्व के, वो आपके सामने है।
नेक्स्ट, तो दूसरा जो वर्गीकरण किया था व्यक्तित्व का वो किया था क्रेस्मर ने। देखिए क्रेस्मर का वर्गीकरण, इन्होंने शारीरिक गठन व गुणों के आधार पर 1925 में व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया है। गुणों के आधार पर और शारीरिक गठन है उसके आधार पर इन्होंने व्यक्तित्व है इसको चार भागों के अंदर बांटा है। अब देखिए मित्रों, एक एक प्रकार है उसका अध्ययन करते हैं। पहला जो इन्होंने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया यानी प्रकार बताया, वो बताया स्थूल का या गोल का, जिसको हम पिकनिक श्रेणी के मान सकते हैं मित्रों। इस वर्ग में व्यक्ति मजबूत शरीर व कद में छोटे तथा मिलनसार होते हैं। शरीर तो उनका क्या होता है, मजबूत होता है, कद में उनका होता है छोटा और सभी से मिलकर चलने वाले होते हैं। वो होते हैं स्थूल काय, गोल का यानी पिकनिक, घूमने वाली श्रेणी, घूमना, घूमने का शौक इनको होता है। दूसरा प्रकार क्रेस्मर ने बताया था सुडोल काय, एथलेटिक, सुडोल काय एथलेटिक यानी कि खिलाड़ी प्रवृत्ति वाले व्यक्ति। दोस्तों देखिए, इस वर्ग के व्यक्ति शारीरिक सुडोल, बलवान, परिस्थितियों के साथ सामंजस्य करने की पर्याप्त क्षमता रखते हैं। इनमें सामाजिकता तो बहुत अधिक होती है, लेकिन इनकी बुद्धि क्या होती है, कम इनके अंदर पाई जाती है। और जो एथलेटिक्स यानी सुडोल काय होते हैं, ये खिलाड़ी प्रवृत्ति के होते हैं, उछल कूद करने वाले होते हैं। तो उछल कूद करेंगे तो शारीरिक शरीर कैसा होगा, सुडोल होगा, बलवान होगा। और ये जो सुडोल का शरीर यानी एथलेटिक्स होते हैं, ये कैसी भी परिस्थिति हो उसके साथ सामंजस्य यानी समायोजन कर लेते हैं मित्रों। ये क्वेश्चन आया हुआ है, ये चीज जो मैं यहां पे कोष्टक में लेकर आ रहा हूं ना, ये क्रेस्मर के अनुसार किस प्रकार के व्यक्तित्व में सामाजिकता तो बहुत अधिक लेकिन बुद्धि बहुत कम पाई जाती है। यह क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है मित्रों। तीसरे प्रकार की बात करते हैं तो तीसरा प्रकार आता है लंबकाय। क्रेस्मर के अनुसार तीसरा प्रकार है लंबकाय, एस्थेनिक। दोस्तों इस वर्ग के व्यक्ति का कद लंबा, कद तो लंबा होता है, शरीर दुबला पतला होता है, स्वभाव चिड़चिड़ा व दीवा सौपन की प्रबलता इसके अंदर होती है। यह गंभीर भावुक अंतर्मुखी होते हैं, यानी अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले ये होते हैं। इंपॉर्टेंट चीज है मित्रों आपके लिए, इनका व्यक्तित्व कैसा होता है, अंतर्मुखी होता है। यहां से क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है मित्रों, याद रखना आपको। दुर्बल शरीर होता है, इनको सीणकाय भी कहा जाता है, बहुत जगह इनको क्या कहा जाता है, सीणकाय के नाम से भी इनको जाता जा, जाना जाता है दोस्तों। इनमें सामाजिकता का तो मिलता है अभाव और बुद्धि इनकी है जो क्या होती है, अधिक पाई जाती है। तो लमका या एस्थेनिक जो व्यक्तित्व वाले व्यक्ति है उनमें सामाजिकता का अभाव मिलेगा और उनकी बुद्धि है वो क्या होती है, अधिक होती है। जिस प्रकार हमने सुडोल का जो एथलेटिक्स थे उनकी देखी तो उनमें सामाजिकता अधिक थी लेकिन बुद्धि क्या थी, कम थी। चौथा प्रकार है क्रेस्मर के अनुसार, यहां पे क्रेस्मर या क्रेचमर भी मिलता है बहुत जगह, मिश्रित या डाइस्प्लास्टिक दोस्तों। देखिए इस श्रेणी में उपयोग तीनों प्रकार में किसी एक प्रकार का स्पष्ट गुण नहीं होता है, बल्कि इन तीनों प्रकार का मिला जुला रूप होता है। जो तीन हमने ऊपर देखे, स्थूल काय देखा, सुडोल काय देखा और लंबकाय देखा, इन तीनों का एक एक गुण मिलेगा आपको, किसी एक का गुण नहीं, सभी का मिला जुला गुण मिलेगा, उसको कहा जाता है मिश्रित व्यक्ति दोस्तों क्रेस्मर के अनुसार। तो यह दिया था क्रेस्मर ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण। नेक्स्ट तीसरे वर्गीकरण में चलें तो तीसरा मनोवैज्ञानिक आता है हमारे सेल्डन। सेल्डन का वर्गीकरण। इन्होंने एटलस ऑफ मैन, इन्होंने किताब लिखी थी सेल्डन ने, एटलस ऑफ द मैन दोस्तों, एटलस ऑफ मैन पुस्तक है, में 1940 में शरीर गठन के आधार पर सिद्धांत बनाया, जिसे सोमेटा टाइप सिद्धांत बनाया या कहा जाता है दोस्तों। तो 1940 के अंदर जो सेल्डन ने सिद्धांत बनाया था उसी को सोमेटा टाइप सिद्धांत भी कहते हैं। इंपॉर्टेंट चीज है मित्रों ये आपके लिए। अब देखिए मित्रों यहां पर, अब सेल्डन है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो व्यक्तित्व है इसमें व्यक्ति को तीन भागों में बांटा। एक पहला है एंडोमार्पी यानी गोलाकार, दूसरा है मेसोमार्पी यानी आयताकार, तीसरा है एक्टोमार्पी यानी लंबाकार दोस्तों। देखिए पहला है एंडोमार्पी यानी गोलाकार। इस वर्ग के व्यक्ति मोटे, नाठे, आराम पसंद करने वाले, खुशमिजाज, खाने पीने की चीजों में अधिक अभिरुचि दिखाने वाले होते हैं। अगर क्रेस्मर की बात करें तो क्रेस्मर के पिकनिक श्रेणी के समान है। पिकनिक श्रेणी यानी जो स्थूलकाय व्यक्ति थे ना, नाट्य व्यक्ति, उनके प्रकार के ये होते हैं एंडोमार्पिक गोलाकार। दूसरा प्रकार बताया था मेसोमार्पी यानी आयताकार। इस वर्ग के समूह के व्यक्ति की हड्डियां व मांसपेशियां काफी विकसित होती है। हड्डियां व मांसपेशियां यानी सुडोल काय की तरह, जो क्रेस्मर का देखा था ना हमने, सुडोल काय खिलाड़ी प्रवृत्ति वाले दोस्तों, उस प्रकार ये बहादुर होते हैं, दृढ़ कथन होते हैं, आक्रामकता के गुण लिए होते हैं। ये क्रेस्मर के एथलेटिक श्रेणी के समान यानी सुडोल का या एथलेटिक श्रेणी के समान ये होते हैं। तीसरा जो सेल्डन ने प्रकार बताया वो है एक्टोमार्पी यानी लंबाकार। इस वर्ग के व्यक्ति का कद लंबाकार है, मतलब लंबा होता है, दुबले पतले होंगे, एकांत प्रिय यानी अकेले रहना पसंद करेंगे, संकोचशील, लज्जालु, मृदुभाषी स्वभाव के होते हैं। ये क्रेस्मर के एस्थेनिक श्रेणी के समान है। एस्थेनिक श्रेणी मतलब सीनकाय, दुर्बल शरीर वाले व्यक्ति होते हैं दोस्तों ये। तो यह था सेल्डन का व्यक्तित्व वर्गीकरण। चौथे के अंदर हम चलते हैं तो चौथा आता है हमारे युंग का वर्गीकरण।
किसका आ रहा है मित्रों? युंग का वर्गीकरण। और सबसे इंपॉर्टेंट वर्गीकरण रहेगा, देखिए युंग ने मनोवैज्ञानिक ग्रंथियों यानी गुणों के आधार पर अपनी पुस्तक साइकोलॉजिकल टाइप्स 1923 में व्यक्तित्व का वर्गीकरण किया और व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए इन्होंने। ज्यादातर आपको दो प्रकार देखने को मिलते हैं किताबों के अंदर, लेकिन तीसरा प्रकार भी इन्होंने बताया जिसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो चलते हैं इन तीनों प्रकार की ओर। पहला प्रकार बताया, वो बताया अंतर्मुखी। युंग ने कौन सा बताया है? अंतर्मुखी। दोस्तों देखिए, इस श्रेणी के व्यक्ति में आत्मकेंद्रिता का गुण, रूढ़िवादी, अकेलापन पसंद रहता है इनको, शर्मीला इनका स्वभाव होता है। तो देखिए मित्रों, आत्मकेंद्रिता यानी खुद का, खुद में खुद का ही रहना, किसी दूसरे के पास ना जाना, यह बताया मित्रों। अब देखिए यहां पे एक एक चीज, आत्मकेंद्रिता का गुण है, रूढ़िवादी ये होते हैं, अकेलापन, अकेले रहना पसंद करते हैं, शर्मीला इनका स्वभाव है, अकेले रहते हैं, शर्मीला स्वभाव है, तो सामाजिक तो हो ही नहीं सकते, इस वजह से सामाजिकता का इनके अंदर क्या पाया जाता है? अभाव पाया जाता है। उदाहरण से अगर हम देखें दोस्तों तो देखिए कवि, लेखक, दार्शनिक, वैज्ञानिक आदि है जो अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं। अगर कोई व्यक्ति है जो लेखक बनने की योग्यता रखता है तो वो युंग के अनुसार किस प्रकार का होगा? अंतर्मुखी होगा। दूसरा इन्होंने बताया बहिर्मुखी। देखिए इस श्रेणी के, इस श्रेणी के जो व्यक्ति है वो खुशमिजाज होते हैं, आशावादी होते हैं, यथार्थवादी होते हैं, खाने पीने की अभिरुचि वाले होते हैं तथा वाचाल प्रवृत्ति के होते हैं। मतलब ये सामाजिकता, सामाजिक प्राणी की तरह सामाजिकता में विश्वास करते हैं। खुशमिजाज वही रहेगा जो समाज के अंदर रहेगा, सामाजिकता का उसमें क्या मिलेगा? प्रभाव मिलेगा, आशावादी मिलेगा, यथार्थवादी मिलेगा, खाने पीने की अभिरुचि होगी, वो होंगे बहिर्मुखी। जैसे नेता है, नेता सामाजिक होते हैं, शिक्षक सामाजिक है, व्यापारी, समाज सेवी, ये सभी होते हैं बहिर्मुखी व्यक्तित्व वाले दोस्तों। तीसरा इन्होंने जो प्रकार बताया मित्रों, वो बताया उभयमुखी, यानी उचित व्यक्तित्व इसको माना था इन्होंने। उभयमुखी उचित व्यक्तित्व, जिसमें अंतर्मुखी और बहिर्मुखी दोनों प्रकार के व्यक्तित्व के गुण पाए जाते हैं, वो होता है उभयमुखी दोस्तों। जो जैसे कि अंतर्मुखी व्यक्तित्व है, कोई लेखक है, या जिस प्रकार हमने देखा कवि है, या उनका भी गुण हो, और शिक्षक है, या फिर शिक्षक के अलावा हम बात करें समाज सेवी की, समाज सेवी, इन दोनों के अंतर्मुखी व्यक्तित्व है और बहिर्मुखी व्यक्तित्व दोनों के अगर गुण है तो वो होगा उभयमुखी, और यह उचित व्यक्तित्व वाला व्यक्ति होता है दोस्तों।
अब मित्रों तीन प्रकार युंग ने बता दिए, लेकिन यह युंग तीन प्रकार किस आधार पर लेकर आया, बात यहां पर आती है। तो देखिए मित्रों, युंग ने व्यक्तित्व वर्गीकरण में चार मनोवैज्ञानिक क्रियाओं का उपयोग किया। ये चार मनोवैज्ञानिक क्रियाएं संवेदना, चिंतन, भावना और अंतर्दृष्टि, इन चार के आधार पर ही युंग ने क्या किया, जो व्यक्तित्व है इसके तीन प्रकार बताए। यहां से क्वेश्चन सीधा बन सकता है। व्यक्तित्व वर्गीकरण के समय युंग के द्वारा प्रयोग नहीं की गई मनोवैज्ञानिक क्रिया है, चार है, इनमें से एक के अलावा कोई दूसरा नाम दे देंगे आप, आपसे पूछा जा सकता है। तो संवेदना, चिंतन, भावना और अंतर्दृष्टि, इन चार मनोवैज्ञानिक क्रियाओं को युंग ने क्या किया था, सम्मिलित किया था दोस्तों। नेक्स्ट अगर हम वर्गीकरण की चलें तो आता है आईजेक का वर्गीकरण। आईजेक ने 32 Personality फैक्टर प्रश्नावली बनाकर व्यक्तित्व को तीन भागों के अंदर बांटा है। कौन कौन से? तंत्रिका तापी, पहला कौन सा बताया है? तंत्रिका तापी, दूसरा बताया अंतर्मुखी और तीसरा बताया इन्होंने मनस्तापी। तीन प्रकार से आईजेक ने वर्गीकरण किया दोस्तों। अब देखिए मित्रों, आईजेक ने तीन प्रकार का वर्गीकरण यहां पर कर दिया है। तो देखिए तंत्रिका तापी यानी संवेग स्तर होते हैं इनमें, इनको न्यूरोटिक स्टेबल के नाम से भी जाना जाता है। अंतर्मुखी जो बहिर्मुखी हो, इंट्रोवर्ट एक्स्ट्रावर्ट के नाम से जाना जाता है। और मनस्तापी जो सामाजिक, अंतर्मुखी या बहिर्मुखी, ये दोनों नाम से जाना जाता है इसको, अंतर्मुखी या बहिर्मुखी एक का ही नाम है, यानी अंतर्मुखी और बहिर्मुखी व्यक्तित्व है। आईजेक ने उसको एक ही वर्गीकरण में रखा है मित्रों। और मनस्तापी जो सामाजिक हो, साइकोटिक सोशलटिक, इस नाम से भी इसको जाना जाता है दोस्तों। छठवें वर्गीकरण की ओर बात करें हम तो छठवां आता है स्प्रेंगर का दोस्तों। सबसे इंपॉर्टेंट वर्गीकरण है, ध्यान से इस चीज को देख लेना। जो भी वर्गीकरण हमने पढ़ा है उनमें सबसे इंपॉर्टेंट वर्गीकरण दिया था स्प्रेंगर ने दोस्तों। स्प्रेंगर ने क्या किया, समाजशास्त्रीय आधार पर छह प्रकार का वर्गीकरण दिया। देखिए स्प्रेंगर ने अपनी पुस्तक टाइप्स ऑफ मैन 1923 में समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से व्यक्तित्व के छह प्रकार बताए। अब ये स्प्रेंगर के छह प्रकार देखिए, इसकी एक ट्रिक भी बनती है। ट्रिक क्या है? राधा आशा से सुंदर है। क्या है? राधा आशा से सुंदर है। रा से राजनीतिक, दा से धार्मिक, आ से आर्थिक, आगे से आता है देखिए ये, ये से यहां से हो जाएगा सामाजिक, सुंदर वाले से से हो जाएगा सैद्धांतिक, और वापस सुंदर वाला से उसे हो जाएगा सौंदर्यात्मक। तो ये बताए थे किसने?
यह बताए थे आपके स्प्रेंगर ने। अब देखिए छह प्रकार है। पहला है राजनीतिक प्रवृत्ति वाला व्यक्तित्व। इस श्रेणी के जो व्यक्ति है वो प्रभुत्व, सत्ता तथा नियंत्रण करने की योग्यता रखते हैं। जैसे एक नेता की हम बात करें तो ये होते हैं राजनीतिक प्रवृत्ति वाले व्यक्तित्व वाले व्यक्ति। धार्मिक प्रवृत्ति, इस श्रेणी में संत, पुजारी, भक्त आदि आते हैं। धार्मिक धार्मिक श्रेणी जैसे संत है, पुजारी है, भक्त है, ये एक धर्म से जुड़े हुए होते हैं, तो ये आते हैं धार्मिक प्रवृत्ति व्यक्तित्व वाले श्रेणी में। आर्थिक प्रवृत्ति व्यक्तित्व, इस श्रेणी के व्यक्ति प्रत्येक कार्य को लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से करते हैं। आर्थिक, उनको अर्थ धन से मतलब होता है, मतलब जो आर्थिक प्रवृत्ति व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं वो हमेशा लाभ प्राप्ति के उद्देश्य पर चलते हैं। जैसे व्यापारी हो, दुकानदार हो, उद्योगपति हो, ये सभी हमेशा खुद का लाभ देखते हैं दोस्तों। चौथा इन्होंने जो प्रकार बताया वो बताया सामाजिक प्रवृत्ति वाला व्यक्तित्व। सामाजिक प्रवृत्ति वाला व्यक्तित्व, इस श्रेणी के लोगों में सहानुभूति, दया, सहिष्णुता व समाज सेवा की भावना प्रबल रहती है। सहानुभूति हो, दया हो, सहिष्णुता हो, समाज सेवा, ये आपको शिक्षक हो या सामाजिक जो कार्यकर्ता उनके अंदर देखने को मिलती है। तो जो शिक्षक और सामाजिक कार्यकर्ता है ये स्प्रेंगर के अनुसार सामाजिक प्रवृत्ति व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं। पांचवा प्रकार बताया सैद्धांतिक प्रवृत्ति। ये व्यवहार की अपेक्षा सिद्धांतों पर अधिक विश्वास रखते हैं। व्यवहार की अपेक्षा जो सिद्धांत है उसको अधिक मानते हैं। जैसे कवि, लेखक, दार्शनिक, पत्रकार, ये सभी व्यवहार के जिसे अधिक सिद्धांत को मानते हैं, मतलब सिद्धांतिक प्रवृत्ति व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं। छठवां प्रकार बताया सौंदर्यात्मक प्रवृत्ति। ऐसे व्यक्ति प्रत्येक वस्तु को कला की दृष्टि से देखते हैं, जैसे मूर्तिकार, कलाकार, साहित्यकार, प्रकृति प्रेमी। ये क्या है, हर वस्तु को देखेंगे ना इस व्यक्तित्व वाले, वो कला की जैसे। मूर्तिकार एक कलाकार होता है, मूर्तिकार है वो हमेशा कलात्मक कार्य करता रहता है, कलाकार है वो भी कलात्मक कार्य करता रहता है, साहित्यकार नई कलाएं लिखता रहता है। तो ये सौंदर्य नई रचना वाले प्रवृत्ति वाले व्यक्ति होते हैं। तो ये थे स्प्रेंगर के अनुसार छह व्यक्तित्व के प्रकार दोस्तों। ये जो कुछ मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व के प्रकार बताए, वर्गीकरण किया, वो हमारे सामने। आगे चलते हैं और देखते हैं भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार व्यक्तित्व के प्रकार। इसके अंदर एक जो पुराना वर्गीकरण है, जो नया आधुनिक वर्गीकरण है, दोनों पढ़ेंगे। पहले जो पुराना है वो देखिए। इसके अंदर तीन भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार तीन प्रकार का व्यक्तित्व बताया गया, सतोगुणी व्यक्तित्व, तमोगुणी व्यक्तित्व, रजोगुणी व्यक्तित्व। सतोगुणी व्यक्तित्व, इस श्रेणी के व्यक्ति में गुण ही गुण यानी बहुत अधिक गुण और उच्च आदर्श होते हैं। अधिक तो गुण देखने को मिलेंगे, आदर्श कैसा मिलेगा? उच्च मिलेगा। ये शांत प्रवृत्ति वाले, दुख सुख में साथ देने वाले होते हैं, ईश्वर व धर्म में विश्वास रखने वाले ये होते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, रज जो सतोगुणी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं उनमें अधिक गुण पाए जाते हैं, उच्च आदर्श उनके होते हैं, ये हमेशा शांत रहते हैं, सुख दुख यानी दुख के अंदर और सुख के अंदर साथ देने वाले होते हैं, ईश्वर और धर्म में विश्वास ये रखते हैं दोस्तों। दूसरा व्यक्तित्व है भारतीय दर्शन दृष्टिकोण के अनुसार, वो है तमोगुणी व्यक्तित्व। इस श्रेणी के व्यक्ति में अवगुण ही अवगुण, आलसी होता है, उग्रता यानी कि क्रोध अधिक करता है और राक्षसी प्रवृत्ति के होते हैं। अपने स्वयं के सुख के लिए कुछ भी कर सकते हैं ये व्यक्ति, अपने सुख के लिए कुछ भी ये कर सकते हैं मित्रों। इनका सिर्फ और सिर्फ यही है कि सुख प्राप्त करो और विलासी प्रवृत्ति के साथ जीवन यापन करो। ये होते हैं तमोगुणी व्यक्तित्व। रजोगुणी व्यक्तित्व, ये आपका सत, जो सतोगुणी है और तमोगुणी है, इनका मिश्रित रूप है रजोगुणी। ये तमोगुणी व सतोगुणी का मिश्रित रूप है। इस व्यक्तित्व में चंचलता व उत्तेजना बनी रहती है, चंचलता होगी, उत्तेजना होगी, और यह उचित व्यक्तित्व है जो भारतीय दृष्टिकोण ने माना है। कौन सा? रजोगुणी व्यक्तित्व दोस्तों। ये कर जो रजोगुणी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं ना, ये हमेशा कर्म में विश्वास करते हैं, काम में विश्वास करते हैं दोस्तों। तो यह था भारतीय दृष्टिकोण के अनुसार वर्गीकरण। अब देखते हैं आधुनिक जो वर्गीकरण दिया गया वो दोस्तों। आधुनिक वर्गीकरण में तीन प्रकार का व्यक्तित्व बताया गया, भावुक व्यक्ति, क्रमशील व्यक्ति और विचारशील व्यक्ति दोस्तों। भावुक, भावना में बहकर जल्दी दुखी होकर रोने लग जाते हैं। वह व्यक्ति जो भावना में बह जाए, किसी की बातों में आ जाए और दुखी हो जाते हैं और रोने लग जाते हैं, इस व्यक्ति के संवेगों में तीव्रता होती है। जो भावुक व्यक्ति होते हैं उनके संवेगों में क्या रहती है? तीव्रता, यानी जल्दी वो किसी कार्य है उसमें बह जाते हैं दोस्तों, वो होते हैं भावुक व्यक्तित्व वाले व्यक्ति। कर्मशील व्यक्ति, जो व्यक्ति अपने कर्म व परिश्रम में विश्वास कर कार्य करता रहता है, कर्मशील अपने कर्म में विश्वास रखता है, वो होता है कर्मशील व्यक्तित्व वाला व्यक्ति। विचारशील व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति कोई भी कार्य करने से पहले पूरा सोच विचार कर कार्य करते हैं। जो भी इनको कार्य करना है उससे पहले बैठेंगे, उसके बारे में पूरा निर्णय लेंगे, क्या लाभ है, क्या हानि है, क्या इसका कितने दिन का समय इसमें लगता है, उस प्रकार पूरा विचार करेंगे और फिर उस कार्य को करेंगे। वो होते हैं विचारशील व्यक्तित्व वाले व्यक्ति दोस्तों। ये था आधुनिक वर्गीकरण। अब बचता है टाइप ए और टाइप बी व्यक्तित्व, सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। तो चलिए देखते हैं टाइप ए और टाइप बी का व्यक्तित्व। टाइप ए और टाइप बी व्यक्तित्व है, ये इसके प्रतिपादक है फ्रीडमैन व रोसनमैन दोस्तों। दोनों के दोनों अमेरिका के हैं, फ्रीडमैन और रोसनमैन ने टाइप ए और टाइप बी दो प्रकार का व्यक्तित्व बताया। टाइप ए देखिए, टाइप ए वाले व्यक्ति समय के पाबंद होते हैं, प्रतिस्पर्धी यानी प्रतिस्पर्धा करने वाले होते हैं, महत्वाकांक्षी नया प्राप्त करने वाले होते हैं, लक्ष्य को समर्पित, जो इनका लक्ष्य है उसमें लगे रहते हैं तथा एक बार में एक से ज्यादा काम करने वाले होते हैं। यह नहीं है कि एक बार में एक काम करेंगे, एक से ज्यादा भी काम करेंगे। इनमें हार्ट अटैक की संभावना होती है। क्वेश्चन आया हुआ है किस प्रकार के व्यक्ति में हार्ट अटैक की संभावना होगी, टाइप ए, टाइप बी, इनमें से कोई नहीं, ए व बी दोनों। तो किसमें होती है? टाइप ए व्यक्तित्व वाले व्यक्तियों के अंदर हार्ट अटैक की अधिक संभावना होती है। टाइप बी वाले व्यक्ति सहनशील, आराम पसंद, अप्रतिस्पर्धी होते हैं। इनको आराम पसंद होता है, जो कुछ इनको बोला जाएगा ना सहन कर लेंगे, जो बोलना है बोलो, बोलते रहो, इनको कोई मतलब नहीं है, प्रतिस्पर्धा से इनको कोई मतलब नहीं होता है। वो होते हैं टाइप बी वाले व्यक्तित्व वाले व्यक्ति दोस्तों। यह था हमारे व्यक्तित्व का वर्गीकरण। बहुत सारा क्वेश्चन है जो यहां से बनकर आता है, कैसे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को हमको मिलेंगे वो हम कहां पर देखेंगे, जब क्वेश्चन आंसर करेंगे उस समय। अब बात करते हैं फ्राइड के अनुसार व्यक्तित्व वर्गीकरण। फ्राइड ने व्यक्तित्व का सर्वाधिक वर्गीकरण किया है और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम में यह रहता है, उसकी ओर चलते हैं। तो फ्राइड ने सिद्धांत दिया था मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत दोस्तों। कौन सा दिया था? मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत के प्रतिपादक है सिगमंड फ्राइड दोस्तों। फ्राइड के अनुसार व्यक्ति का अचेतन मन भी उसके व्यवहार को प्रभावित करता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट कथन है। तीन मन की दशाएं बताई थी फ्राइड ने, कितनी? तीन बताई थी। तो तीन जो दशाएं बताई है उनमें से जो अचेतन मन है उसके बारे में कहा कि यह भी व्यवहार को क्या करता है, प्रभावित करता है। फ्राइड ने मन की तुलना हिमखंड यानी बर्फ से की, हिमखंड बर्फ से की थी। कैसे की? देखिए मित्रों, ये एक कटोरी लेते हैं, इसमें इतना पानी डाल देते हैं, ये हमने इसमें क्या डाल दिया है, पानी डाल दिया है। ये देखिए ये पानी है। अब क्या कीजिए, आप एक बर्फ का टुकड़ा इसमें डालिए। जैसे आप बर्फ का टुकड़ा डालेंगे तो वो थोड़ा सा तो बाहर रहेगा, बाकी अंदर चला जाएगा। ये आपका पानी है इतनी दूर तक, थोड़ा सा देखिए यहां पे देखिए ये आपका पानी है। अब देखिए इन्होंने क्या कहा कि जो मन है इसकी तीन दशाएं, फ्रायड ने सर्वप्रथम मन की तीन दशाएं बताई और इनकी तुलना कर दी बर्फ के टुकड़े से। तीन दशाएं कौन सी? चेतन मन, अचेतन मन, अर्धचेतन मन। अब देखिए जो ये बाहर है ना, पानी से ऊपर है ना, ये तो आपका कौन सा है? चेतन मन है। जो ये पानी के अंदर है ना, आपके पानी के जो अंदर है, इसको क्या बता दिया इन्होंने? देखिए जो पानी के अंदर है उसको बता दिया अचेतन मन। क्या बता दिया है? अचेतन मन इसको बता दिया। अब शेष बचता है चेतन, अचेतन आ गया अर्धचेतन। यह होता है दोनों के मध्य की स्थिति। जो यहां बीच में है ना, ये देखिए मैं जिसको गहरा करता जा रहा हूं, यह बता दिया अर्धचेतन, यह याद रखना है। अब चलिए मित्रों देखते हैं तीनों मन, तीन दशाएं जो फ्रायड ने बताई है। चेतन मन, इस मन का संबंध तात्कालिक यानी वर्तमान स्थिति से होता है। इसको मस्तिष्क की जागृत अवस्था कहा जाता है। जो कुछ हम अभी देख रहे हैं, जो आप देख रहे हैं कि चेतन मन क्या आप सोच रहे हैं, ये ही आपका चेतन मन कार्य कर रहा है मित्रों। यह कुल मन का एक बट्टा दस भाग होता है, जो बर्फ का ऊपर वाला भाग था ना पानी से बाहर, वो ही है मित्रों। मस्तिष्क की जागृत अवस्था कौन सी होती है? चेतन मन। जो हमने पढ़ा, जो हमें याद है, वो किसमें रहेगा? चेतन मन में रहेगा दोस्तों। अचेतन मन, इस मन का संबंध व्यक्ति की दमित इच्छाओं से है। यह कुल मन का नौ बटा दस भाग होता है। जो अचेतन मन होता है वो होता है नौ बटा, यानी जो हमारा मन है उसका दस का नौ भाग है वो अचेतन मन होता है। जो हमारी दुखद बातें हैं, कटु अनुभूतियां हैं और दमित इच्छाएं, वो इसी अचेतन मन के अंदर भरी पड़ी हुई रहती है। इनको दमित इच्छाओं का भंडार गृह आपको अचेतन मन है इसको कहा जाता है। अर्धचेतन मन चेतन व अचेतन के बीच की स्थिति होती है। चेतन और अचेतन इनके बीच की जो स्थिति है उसको कहा जाता है अर्धचेतन मन। इसमें कुछ कार्य तो याद होता है, कुछ कार्य भूल जाते हैं। देखिए मित्रों, चेतन मन में सब कुछ याद, अचेतन मन में जो हमने हमारे दुख भरी कहानियां हैं, दमित इच्छाएं, वो रहती है, यानी हमें याद नहीं रहती। लेकिन अर्धचेतन में आपको कुछ तो याद रहेगा, कुछ भूल जाएंगे। जैसे आपके सामने कोई परिचित आता है तो परिचित व्यक्ति की शक्ल आपको याद है, लेकिन उसका नाम आपको याद नहीं है, मतलब वो कहां पर अभी अर्धचेतन के अंदर रहता है। तो ये तीन प्रकार का मन है जो फ्रायड ने बताया। अब दोस्तों फ्रायड ने तीन प्रकार का मन बता दिया, इसी के आधार पर फ्रायड ने क्या किया, व्यक्तित्व का वर्गीकरण, और व्यक्तित्व के तीन प्रकार इन्होंने बता दिए।
इड यानी इदम, ईगो और सुपर ईगो, एक एक के बारे में। तो फ्रायड ने व्यक्तित्व का तीन स्थितियों में विभाजन किया है। पहला बताया इड यानी इदम दोस्तों, पहला कौन सा बता दिया है फ्रायड ने? इंपॉर्टेंट चीज है, आपका यहां से क्वेश्चन बन सकता है। पहला फ्रायड ने कौन सा बताया है? इड, इदम दोस्तों, जिसको इड या इदम हम कह सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज। अब देखिए, जन्म के साथ विकसित होता है, जन्म के साथ ही आपका इड इदम, जिसको पशुत्व है, उपवाह के रूप में पशुत्व भी इसको कहा जाता है, ये क्या हो जाता है? विकसित हो जाता है मित्रों। ये तमोगुणी प्रवृत्ति का व्यक्ति होता है तथा अचेतन मन लिए होता है। अचेतन मन होता है इसके अंदर, जो कहोगे अंदर चली जाएगी, याद नहीं रहेगी। ये प्रवृत्ति इच्छाओं की जननी है। आप देखिए, जब एक साल का बालक होता है उसको अलग अलग इच्छाएं रहती है, यानी इच्छाओं की जननी। ये जन्मजात प्रवृत्ति होती है, जन्म के साथ विकसित होती है दोस्तों। आनंद सिद्धांत, यानी कि इस जो इड है इसमें आनंद रहती है मित्रों। अचेतन मन का स्वामी सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अचेतन का स्वामी। और जो ये तीन व्यक्तित्व के वर्गीकरण किया है फ्रायड ने, इनमें सबसे पहले विकसित होता है वो है आपका इड यानी इदम है दोस्तों। खाओ पियो मौज करो की मस्ती के अंदर ये रहता है दोस्तों। इसका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं होता, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इड का वास्तविकता से कोई संबंध नहीं होता है। यह पूर्णतः किसमें रहता है? अचेतन यानी असंगठित होता है दोस्तों। दूसरा जो फ्रायड ने बताया वो बताया ईगो अहम, ईगो अहम, ये मानवता यानी मन का प्रशासक इसको कहा जाता है। मन का प्रशासक, मन का प्रशासक होता है आपका ये कौन होता है? ईगो अहम। एक या दो वर्ष में इसका विकास प्रारंभ हो जाता है। अब देखिए, ये रजोगुणी प्रवृत्ति वाले अर्धचेतन मन का व्यक्ति होता है। ईगो वाला कौन सा होता है? अर्धचेतन मन का व्यक्तित्व होता है। ये वास्तविक सिद्धांत माना गया। क्या माना गया है? वास्तविक सिद्धांत। ये हमारी कामनाओं और वास्तविकताओं के मध्य संतुलन का कार्य करता है। जो हमारी कामनाएं हैं, जो हमारी वास्तविकता है, कामना अलग होती है, वास्तविकता अलग होती है, तो इनके मध्य क्या करता है मित्रों? संतुलन का कार्य है जो करता है। यह जो आपका होता है ईगो, ये चेतन मन का स्वामी होता है। किसका होता है? इंपॉर्टेंट चीज, ये चेतन मन का स्वामी है। जिस प्रकार हमने देखा था इड को यानी इदम को, इदम अचेतन मन का स्वामी था, तो ईगो है ये किसका है? चेतन मन का स्वामी होता है दोस्तों। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसका अगर हम बात करें ईगो का, इसका संबंध है वर्तमान से होता है, वास्तविकता से होता है और मानवता से, तीनों के साथ इसका क्या होता है? संबंध होता है। जो भी हमने सपने हैं हमारे, जो हमें आगे लक्ष्य हैं, जो हमारे सपने होते हैं, मेरे को ये करना है, उन पर नियंत्रण करता है, तो वो सिर्फ अहम ही नियंत्रण करता है। सभी जो आप महत्वपूर्ण निर्णय लेते हैं वो इसी के द्वारा है जो आप लेते हैं दोस्तों।
आगे चले तीसरा देखें तो तीसरा फ्रायड ने बताया है व्यक्तित्व, वो बताया है सुपर ईगो। तीन या चार वर्ष से इसका विकास है जो प्रारंभ होता है। यह सतोगुणी चेतन मन का व्यक्ति होता है, सतोगुणी या चेतन मन का व्यक्ति होता है। इसे आदर्शवादी या नैतिकता का सिद्धांत कहते हैं। सुपर ईगो यानी परम अहम, परम परम आदर्श के नाम से भी इसको जाना जाता है। समझे मित्रों, तीन चार साल के जो वर्ष का बालक होता है उसके अंदर यह है जो विकसित हो जाता है दोस्तों। यह सामाजिक परंपराओं व रूढ़िवादी मान्यताओं के अनुरूप कार्य करने की प्रेरणा देता है। सामाजिक वातावरण और जो हमारी रूढ़िवादी मान्यताएं हैं उनके अनुसार कार्य करने का जो देता है आदेश या प्रेरणा, वो होता है आपका सुपर ईगो दोस्तों। ये अवास्तविक होता है या इसके अंदर आपको ये मिलेगा ये मत करो वो मत करो, क्योंकि सामाजिक कार्य होगा जिसके अंदर आपको बड़े बुजुर्ग कि ये कार्य मत करो वो कार्य मत करो, ऐसी आपको वहां पर मिलेगी दोस्तों। तो ये थे तीन आपके फ्रायड के अनुसार व्यक्तित्व के प्रकार। अब फ्रायड के सिद्धांत में अन्य कुछ नाम दिए गए हैं जो मैं यहां पर आपको बहुत विस्तृत चर्चा के द्वारा समझाने का प्रयास करूंगा। वैसे नहीं है कि एक एक चीज के लिए मैं एक एक घंटे क्लास लूं, नहीं, शॉर्ट के अंदर क्लास चलेगी, पूरा मैटर आपको दिया जाएगा दोस्तों। यहां पे कुछ जो फ्रायड ने नाम लिए जहां से अच्छे अच्छे क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, तो देखिए फ्रायड के सिद्धांत के अन्य महत्वपूर्ण बिंदु। पहला है मूल प्रवृत्तियां। फ्रायड ने मूल प्रवृत्तियां कौन कौन सी मानी, क्वेश्चन बन गया ना। तो फ्रायड के अनुसार जन्म व मृत्यु दो ही मूल प्रवृत्ति होती है। फ्रायड के अनुसार जन्म व मृत्यु दो ही मूल प्रवृत्तियां होती है। दूसरा नाम लिया लिबिडो। लिबिडो क्या होता है मित्रों? फ्रायड ने काम शक्ति को लिबिडो कहा है। प्रेम, स्नेह व काम प्रवृत्ति को क्या कहा फ्रायड ने? लिबिडो का। व्यक्ति के सभी कार्य जिनसे उसे आनंद की प्राप्ति होती है वे इसी श्रेणी के अंदर आते हैं। एक व्यक्ति है जिसको जिस भी कार्य से अगर आनंद मिले वो किसमें आएगा? लिबिडो के अंदर आएगा दोस्तों। किसमें आएगा? लिबिडो में। ये एक स्वाभाविक प्रकृति होती है। यदि इस प्रवृत्ति का दमन किया जाए तो व्यक्ति क्या हो जाएगा? कुसमायोजित हो जाएगा, वो समायोजित नहीं रह पाएगा। नेक्स्ट, शैशव कामुकता। बच्चों में काम वासना होती है। जैसे वे आप बच्चे को देखेंगे तो वो अंगूठा चूसेगा, अपने होठों को काटेगा, गुप्तांगों से खेलेगा। लेकिन बच्चे की काम वासना किशोरों की काम वासना से अलग होती है। ये सेम शैशव कामुकता की बात हो रही है। अंगूठा चूसना ये सभी किस में आते हैं? शैशव कामुकता के अंदर आते हैं दोस्तों।
अब मित्रों शैशव जो कामुकता है, यहां से क्वेश्चन ये बनेगा, इसके जो यहां पे ये बताया ना, इस बात पर सिगमंड फ्रायड और उनके जो शिष्य थे ना जुंग, इनके मध्य क्या था, मतभेद था। मतभेद के कारण ही जो युंग या जुंग है उन्होंने अपना एक सिद्धांत दिया था, विश्लेषणात्मक सिद्धांत। शैशव कामुकता के आधार पर ये नया सिद्धांत आया था। स्वयंमोह यानी नार्सिसिज्म, क्या होता है ये नार्सिसिज्म? देखिए, कुछ बच्चे अपने ही सौंदर्य पर स्वयं ही मोहित होकर अपने आप से प्रेम करने लग जाते हैं। आपने कहीं पर देखा हो तो कुछ बच्चे होते हैं जो अपने ही, अपने खुद के सुंदरता पर ही क्या हो जाते हैं, मोहित हो जाते हैं और वो किसी और से नहीं, खुद से ही प्रेम करते हैं। इसी को कहा जाता है नार्सिसिज्म। समझे मित्रों? नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मासोकिज्म। व्यक्ति प्रेमवंश अपने को ही दुखी, दुख देने लग जाता है तथा उस दुख से उसे आनंद की प्राप्ति होती है। अगर व्यक्ति खुद को दुख दे और दुख से उसको क्या हो, आनंद मिले। आपने देखा होगा हाथ काट लेते हैं ब्लेड से और फिर उनको आनंद मिलता है, हंसते रहते हैं। ये होते हैं मित्रों मासोकिज्म प्रकार के व्यक्तित्व वाले व्यक्ति। नेक्स्ट है सेडिज्म। क्या है? सेडिज्म। व्यक्ति प्रेमवश दूसरों को कष्ट देने लग जाता है और इससे उसे आनंद की प्राप्ति होती है। कोई व्यक्ति ऐसा होता है जो दूसरों को कष्ट देता है और खुद खुशी से रहता है और उस दुख से उसको क्या मिलती है, आनंद की प्राप्ति होती है। वो होते हैं सेडिज्म व्यक्तित्व वाले व्यक्ति। अब देखिए मित्रों, पुत्री पिता के प्रति, पुत्री है जो पिता के प्रति आकर्षित रहती है, पुत्री पिता के प्रति इलेक्ट्रा ग्रंथि तथा पुत्र माता के प्रति ओडिपस, इदिपस ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है, एक दूसरे की तरफ आकर्षित होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है मित्रों ये ओडिपस और इलेक्ट्रा जो ग्रंथि है आपकी, सिगमंड फ्रायड ने क्या किया कि लड़कों के अंदर पाई जाती है ओडिपस ग्रंथि। लड़कों के अंदर क्या है, ओडिपस ग्रंथि, जिसके कारण है वो क्या करते हैं, जिसके कारण वो अपने मां से अधिक प्रेम करते हैं। जबकि लड़कियां होती है, जो पुत्रियां या लड़कियां होती है, उनमें पाई जाती है इलेक्ट्रा ग्रंथि, जिसके कारण वो अपने पिता से क्या करती है, अधिक प्रेम करती है। दोस्तों अब बात करते हैं फ्रायड के सिद्धांत का महत्व क्या है। हमने जो यहां पे देखा तो इसका महत्व क्या है। देखिए, बाल्यावस्था के अनुभव को महत्व प्रदान करना, बाल्यावस्था के जो अनुभव है उनको महत्व इस सिद्धांत के द्वारा दिया गया है। अचेतन अभिप्रेरणा पर सर्वाधिक, अचेतन जो अचेतन मन है उस पर सर्वाधिक बल इस सिद्धांत में दिया गया है। शिक्षा के उद्देश्य को विस्तृत करना, जो शिक्षा का उद्देश्य है इसको विस्तृत करके आगे बढ़ाया जाए। संपूर्ण व्यक्तित्व पर इस सिद्धांत में बल दिया गया है। और मानव व्यवहार के निर्धारण में मूल प्रवृत्तियों पर क्या महत्व है, मूल प्रवृत्तियों का मानव व्यवहार में क्या महत्व है, इस पर इस सिद्धांत में बल दिया गया है।
तो यह था मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत सिगमंड फ्रायड का, जो ऑस्ट्रेलिया के निवासी थे, ऑस्ट्रेलिया के अंदर वियना शहर के थे मित्रों। सब कुछ हमने यहाँ पे देखा। लेकिन अब बात करते हैं व्यक्तित्व की जो विधियां हैं मित्रों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहती है व्यक्तित्व की विधियां मित्रों। जो व्यक्तित्व की विधियां हैं, इनका व्यक्तित्व का हम वापन कैसे करें, आत्मनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ, प्रेक्षेपण, मनोविश्लेषण, जो चार प्रकार की विधियां हैं वो पढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। उससे पहले एक बार कमेंट करके बता दें मित्रों, आज की क्लास आपको कैसी लगी। कोई भी डाउट है तो जरूर कमेंट करें। वीडियो को लाइक, शेयर और जो भी नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।